तो जैसे सेल साइकिल मतलब कि क्या होता है, सेल डिवीजन में पेरेंट सेल से डॉटर सेल का फॉर्मेशन होना है, लेकिन वो फॉर्मेशन बहुत आसानी से नहीं हो पाता। यहाँ पर काफी सारी स्टेजेस होती हैं, सेल में भी बहुत सारे मॉडिफिकेशंस होते हैं, उसके बाद आपकी सेल डिवाइड करती है। तो ये क्या थी, पेरेंट सेल्स थी, और उसके बाद कुछ स्टेजेस आएंगी, जैसे इंटरफेज आएगा। इंटरफेज में तीन स्टेजेस होती हैं, जी वन फेज होता है, एस फेज होता है, जी टू फेज होता है, और इन तीनों फेज को एक साथ कहा जाता है प्रिपरेटरी फेज, क्योंकि यहाँ पर प्रिपरेशन कराई जा रही है, सेल को तैयार किया जा रहा है फॉर द डिवीजन। तो आपकी जो इंटरफेज होती है वो कभी भी डिवाइडिंग फेज नहीं होती। अगर आपसे कहा जाए क्या इंटरफेज में सेल डिवीजन होगा, तो इंटरफेज में बिल्कुल भी सेल डिवीजन नहीं होता, यहाँ पर केवल और केवल प्रिपरेशन करी जाएगी। तो प्रिपरेशन करी जाएगी, कौन-कौन सी स्टेजेस रहेंगी, G one, S and G two. तो देख रहे हैं आप यहाँ पर जब प्रिपरेशन की गई तो आपकी जो सेल है उसकी साइज इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि अभी हमें क्या करना है कि एक जब मेंबर था ठीक है, लेकिन जब हमें दो मेंबर के लिए किसी चीज को तैयार करना है तो ऑब्वियस सी बात है हर एक चीज का डुप्लीकेशन करना रहेगा। बस यही वजह है कि जो आपकी इंटरफेज है उस टाइम सेल की साइज काफी बड़ी यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। ये बिफोर डिवीजन की बात हो रही है जहां पर सेल की साइज काफी लार्ज है। इसके बाद आपकी सेल डिवाइड होगी, तो डिवाइड होती है तो डॉटर सेल बनाती है, और डिवीजन भी दो फेजेस में होता है। एक फेज होता है आपका कैरियोकाइनेसिस जो कि न्यूक्लियर डिवीजन कहा जाता है, और दूसरा है साइटोकाइनेसिस जिसमें साइटोप्लाज्म का डिवीजन होता है और कंप्लीट सेल आपकी डिवाइड हो जाती है। तो ये पूरा का पूरा आपका डिवीजन फेज है, ये आपका इंटरफेज है। तो बस इसी को हमें एक एक करके आगे पढ़ना है। अब देखिए यहाँ पर कुछ बेसिक चीजें लिखी गई हैं वही सेल साइकिल के बारे में। तो अगर हम यूकैरियोटिक सेल साइकिल की बात करें तो ये हाईली कंजर्व्ड है। हाईली कंजर्व्ड मतलब क्या होता है कि ड्यूरिंग द एवोल्यूशन इसमें बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं हुए हैं। जो जीन या प्रोटीन सेल साइकिल इवेंट को रेगुलेट बहुत पहले करते थे वो अभी भी वैसा का वैसा चलता है। यहाँ पर कुछ सीरीज ऑफ इवेंट चलते हैं। अब क्या होता है कि ड्यूरिंग ईच साइकिल डीएनए का रेप्लिकेशन, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। यहाँ पे क्या होता है, जो आपका जेनेटिक मटेरियल होता है डीएनए, उसका रेप्लिकेशन होता है, उसका डुप्लीकेशन होता है, और टू आइडेंटिकल डीएनए मॉलिक्यूल्स यहाँ पर क्रिएट होते हैं। और ये जो क्रिएट होते हैं आफ्टर क्रिएशन इन्हीं का ही सेग्रीगेशन होता है या सेपरेशन होता है इन द डॉटर सेल।
सेल डिवीजन की मेजर फोर स्टेजेस हो सकती हैं, तीन स्टेज इंटरफेज है, फोर्थ आपकी एम फेज या माइटोसिस है। तो वो ही लिखा हुआ है। फर्स्ट जो आपका है that is G one phase. G one phase एक ऐसा फेज होता है जो हाईली मेटाबॉलिकली एक्टिव फेज होता है। यहाँ पर आपकी सेल ग्रोथ करेगी, साथ ही साथ सिंथेसिस होता है आरएनए का एंड प्रोटीन का भी यहाँ ट्रांसलेशन होता है। इसीलिए ये सबसे ज्यादा मेटाबॉलिकली एक्टिव फेज मानी जाती है, क्योंकि अगली फेज में आप देखेंगे तो ये एस फेज है जहां पर डीएनए का सिंथेसिस होगा। तो डीएनए सिंथेसिस के लिए कुछ यहाँ पे एंजाइम लगेंगे, पॉलीमरेजेस लगेंगे जो डीएनए सिंथेसिस में हेल्प करेंगे। तो वो आप जी वन फेज में ही पूरा का पूरा असेंबली का फॉर्मेशन होगा। इसीलिए होगा क्योंकि आगे चल के एस फेज में जो जो चीजों का रिक्वायरमेंट है वो तो चाहिए ही रहेगा। इसीलिए जो आपकी जी वन फेज है वहां साइज तो इंक्रीज होती ही होती है, साथ में यहाँ पर काफी सारी मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती हैं। अब अगली फेज जी टू फेज होती है। ये सारा मैंने आगे भी डिटेल में लिखा है, ये बस थोड़ा सा ऐसा है कि लैंग्वेज फॉर्म में लिख दिया है इसको। जो जी टू फेज होता है ये आपका ग्रोथ का ही सेकंड फेज होता है, जहां पर क्या होता है, कुछ चेकिंग होता है। क्या चेकिंग होता है हम आगे देखेंगे। और लास्ट फेज या फोर्थ फेज आपका एम फेज कहलाता है, जहां पर सेल डिवीजन होता है और इसकी भी काफी सारी स्टेजेस प्रेजेंट होती हैं। तो ये देखिए जरा, इससे आप बड़े अच्छे से समझ जाएंगे। अगर आप मेजर फेजेस की बात करें तो एक आपकी रेस्टिंग फेज होती है, इंटरफेज होता है एंड डिवीजन फेज होता है। रेस्टिंग फेज जो होती है, जैसे जी जीरो फेज आपका रेस्टिंग फेज कहलाता है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि अगर कोई सेल सीधा जी जीरो फेज में चली जाए तो उसकी डिवाइडिंग कैपेसिटी कम हो जाती है। डिवाइड, वो सेल डिवाइड ही नहीं होगी। रेस्ट मतलब क्या है, आराम से सोएगी, उसके पास कोई डिवीजन कैपेसिटी नहीं होगी। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है आपकी न्यूरॉन सेल्स, और जो आपकी न्यूरॉन सेल्स होती हैं वो जी जीरो फेज में ही होती हैं, जो रेस्टिंग फेज कहलाता है। फिर एक इंटरफेज होता है जो आपका एक्टिव फेज होता है। अगर सेल इंटरफेज में है तो वो डेफिनेटली डिवाइड करेगी, जैसे कि आपका जी वन है, एस फेज है एंड जी टू फेज है। एंड डिवीजन में आपकी दो फेजेस हो सकती हैं, कैरियोकाइनेसिस हो सकता है, साइटोकाइनेसिस हो सकता है। तो जी वन फेज के क्या-क्या कैरेक्टर होंगे उनको हमने पॉइंट वाइज लिखा है, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। सबसे पहला कैरेक्टर है कि इसकी, इसमें क्या होता है कि साइज इंक्रीज होती है। अगर आपसे पूछा जाए कि इंटरफेज की किस फेज में साइज इंक्रीज होगी तो वो जी वन होता है। जी टू फेज में साइज इंक्रीज नहीं होता, वहां पर कुछ दूसरे काम होते हैं। तो जी वन और जी टू ऐसा नहीं है कि एक ही फेज है, कई बार जी वन के लिए ऐसा कह देते हैं कि ग्रोथ फेज है।
ग्रोथ फेज डेफिनेटली आप इसको कहते हैं क्योंकि जी जो है वो ग्रोथ से ही ओरिजिनेट हुआ है, लेकिन हर एक स्टेज में एक अलग फंक्शन होता है। ऐसा नहीं कि जो जी वन ने किया वो ही आपका जी टू करेगा। तो जी वन का पहला काम क्या है कि साइज इंक्रीज करवा दीजिए। साइज इसीलिए इंक्रीज करेंगे क्योंकि जब हम डुप्लीकेशन करेंगे ऑर्गन का तो ऑब्वियस सी बात है ज्यादा साइज चाहिए रहेगी। और यहाँ पर सेल होता है कि जो सबसे ज्यादा काम है वो जीवन के साथ ही किया जाता है। ऐसा इसीलिए है क्योंकि जब सेल लास्ट में आएगी ना तो लास्ट टाइम किसका काम होता है? लास्ट टाइम एक ऐसा टाइम होता है जहां पर हम चीजों को रिफाइन कर रहे होते हैं। वैसे मैं आपको एग्जाम, इसी एग्जाम के बारे में बताऊं कि अगर आप CSIR के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इनिशियली वन मंथ, टू मंथ, थ्री मंथ आप जम के एकदम तगड़ी प्रिपरेशन कर सकते हैं, लेकिन जो लास्ट का वन मंथ है अगर आप सोचे कि वहां पर मैं नई चीजों को पढ़ूं तो वो पॉसिबल नहीं होता। उस स्टेज में हम क्या करते हैं, केवल रिफाइन करते हैं। तो वैसे ही हमारी सेल के साथ होता है कि जो सबसे ज्यादा काम है साइज बढ़ाना, रेप्लिकेशन, रेप्लिकेशन मतलब कि ऑर्गन को डुप्लीकेट करना, ये सारा काम आपका कहाँ होगा, जीवन में होगा। इसीलिए इसको टाइम बहुत ज्यादा दिया जाता है कि आप आराम से चीजों को बना लो। बाकी की फेजेस में हमें कुछ चेकिंग ही करनी है, एस फेज में हमें थोड़ा बहुत सिंथेसिस करना है, हमें कम टाइम लग जाएगा, लेकिन इनिशियली आप ज्यादा टाइम लीजिए और आप सारी चीजों को बना दीजिए। तो जितना भी बनाने का काम होता है वो कहाँ होता है, आपकी जीवन फेज में होता है। बस यही रीजन है कि यहाँ साइज इंक्रीज हो जाएगी, टाइम भी ये जीवन जो है वो ज्यादा लेता है। अब इसके बाद क्या है, मोस्टली ये मेटाबॉलिकली एक्टिव फेज है। क्यों है वो भी मैंने आपको बता दिया, क्योंकि यहाँ पर ट्रांसलेशन, ट्रांसक्रिप्शन, मैं रेप्लिकेशन की बात नहीं कर रही हूँ, ट्रांसलेशन एंड ट्रांसक्रिप्शन काफी यहाँ पर होता है, इसीलिए आपका ये मोस्ट मेटाबॉलिकली एक्टिव फेज है। ऑर्गेनल्स का डुप्लीकेशन आप यहीं पर देखेंगे, साथ ही साथ ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन यहाँ पर होगा। तो ये सारे पॉइंट जो मेन पॉइंट है जीवन में होते हैं वो यहाँ मेंशन है। सेकंड फेज क्या है, एस फेज। नाम से पता चल रहा है कि एस मतलब सिंथेसिस से आया है, तो यहाँ पर सिंथेसिस होना है, लेकिन सिंथेसिस होना है डीएनए का। तो बस वो ही है कि यहाँ डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, हिस्टोन का यहाँ सिंथेसिस होगा। अब आप सोच सकते हैं कि जो हिस्टोन है वो भी तो एक प्रोटीन है, तो उनको जीवन फेज में क्यों नहीं सिंथेसाइज किया गया? उनको जीवन फेज में इसीलिए सिंथेसाइज नहीं किया गया क्योंकि हिस्टोन का काम क्या होता है, जो क्रोमेटिन है, जो आपका थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, उसकी उसको बाइंडिंग करानी और कंपैक्ट करना है। लेकिन वो कंपैक्ट तब करेगा जब उसके पास एक रेप्लिकेटेड प्रॉपर आपका डीएनए या क्रोमेटिन मटेरियल होगा जो आपको एस फेज में मिलेगा। तो इसीलिए पहले क्या होता है कि आपका पूरा का पूरा जो क्रोमेटिन मटेरियल होता है उसको क्या किया जाता है, डुप्लीकेट किया जाता है, डीएनए का रेप्लिकेशन होता है, डुप्लीकेशन होता है, उसके बाद आपका हिस्टोन का सिंथेसिस होगा। हिस्टोन का जब सिंथेसिस हो जाएगा तो उसकी आराम से पैकेजिंग हो जाती है। तो जो एस फेज है वहां पर डीएनए का रेप्लिकेशन होगा, साथ ही साथ हिस्टोन का सिंथेसिस होगा, सेंट्रियोल का भी यहाँ पर डुप्लीकेशन इनिशिएट हो जाता है। सेंट्रियोल का डुप्लीकेशन क्या होगा, इनिशिएट हो जाएगा। हिस्टोन इसी फेज में कंप्लीट आपके क्या होते हैं, सिंथेसिस होते हैं। अब अगर आप इस फेज की बात करें तो यहाँ पर टाइमिंग एट आवर होता है, जो आपकी जी वन फेज से थोड़ा सा कम टाइम है। अगेन यहाँ पर भी सिंथेसिस हो रही है तो थोड़ा सा ये टाइम लेगा। अब इसके बाद जब हम जी टू फेज की बात करें तो जी टू फेज का मेजर काम क्या है, सबसे पहले तो ये सेंट्रियोल डुप्लीकेशन कराएगा, कंप्लीट कराएगा, क्योंकि एस फेज में इनिशिएट हो गया। अब डुप्लीकेशन होगा सेंट्रियोल का। डुप्लीकेशन इसीलिए होगा क्योंकि सबसे पहले जरूरत सेंट्रियोल की ही पड़नी है। जब सेल डिवीजन में जाएगी तो क्रोमोसोम से स्पिंडल फाइबर अटैच्ड होंगे, तो हमें सेंट्रियोल की ही जरूरत होगी, क्योंकि सेंट्रियोल क्या थे, अगर आपको याद हो, सेंट्रियोल का एक एग्जाम्पल है, माइक्रोट्यूब्यूल ऑर्गेनाइजिंग सेंटर है, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो यही से आपके माइक्रोट्यूब्यूल की असेंबली होनी है। तो सबसे पहले भाई इनको आप कंप्लीट कराइए, क्योंकि अगर ये प्रॉपर डुप्लीकेट नहीं हुए, ये प्रॉपर नहीं बने तो असेंबली ही नहीं होगी। असेंबली नहीं होगी तो सेल जो क्रोमोसोम है वो सेपरेट नहीं होगा। तो पहला काम है सेंट्रियोल को डुप्लीकेट कराना, साथ ही साथ ट्यूब्यूलिन प्रोटीन को भी सिंथेसाइज यहाँ किया जाएगा। इसीलिए किया जाएगा क्योंकि ट्यूब्यूल ही तो आपके माइक्रोट्यूब्यूल में ट्यूब्यूलिन ही तो है, अल्फा बीटा अगर याद हो, यही तो है आपके अल्फा एंड बीटा ट्यूब्यूलिन जो आपस में असेंबली करेंगे। और उसके बाद क्या हो रहा था, आपका पूरा का पूरा स्पिंडल फाइबर का फॉर्मेशन हो रहा था। अगला काम क्या होता है कि सेल की जो प्रिपरेशन है, अब उस प्रिपरेशन को चेक किया जाएगा, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि सेल अब डिवीजन में जाएगी तो जी टू फेज में चेकिंग होती है। चेकिंग किसकी होती है, सबसे पहले चेक किया जाएगा, अच्छा डीएनए में तो कोई डैमेज नहीं है, जो सबसे ज्यादा जरूरत है, और साथ ही साथ पूरे सेल की डिवीजन के लिए जो जो चीजों की रिक्वायरमेंट है उन सब की चेकिंग आपकी जी टू फेज में होती है। क्यों ये चेकिंग हो रही है? क्योंकि अब सेल डिवीजन में जा रहा है, अगर कोई दिक्कत हुआ तो सेल डिवाइड कर जाएगा, तो पूरी की पूरी जो एरर है वो आपकी न्यू सेल्स में भी चली जाएंगी, तो वो एरर आपकी न्यू सेल्स में ना जाए, इसीलिए चेकिंग का काम किसको दिया है, जी टू स्टेज को दिया है। और यहाँ पर फोर आवर्स लगते हैं ये पूरा काम होने के लिए। तो I hope कि अब आपका टाइम भी पूरा जस्टिफाई हो गया होगा कि जीवन के पास बहुत काम है, इसको चीजों को बनाना है, और ऑब्वियसली बात है जब हम बेस बनाते हैं तो बहुत टाइम लग जाता है, तो इसीलिए यहाँ टाइम भी ज्यादा दिया है। एस फेज की अगर हम बात करें तो यहाँ भी सिंथेसिस हो रहा है, एट आवर है, लेकिन जब हम जी टू की बात करें तो मेजर सिंथेसिस नहीं होना है, जो सेंट्रियोल यहाँ से सिंथेसिस होना शुरू हुआ है बस यहाँ कंप्लीट कर दिया जाएगा, ट्यूब्यूलिन का बस यहाँ सिंथेसिस होना है, बाकी सारी हम चेकिंग करेंगे।
सेल डिवीजन के लिए चेकिंग करेंगे, डीएनए को चेक करेंगे कि यहाँ पर कोई डैमेज तो नहीं है। अगर डैमेज होगा तो क्या किया जाएगा, सेल गैप, हम जब हम साइक्लिन सीडीकेस के बारे में बता पढ़ेंगे तो बताऊंगी कि जब एस फेज में कुछ चेक पॉइंट्स होते हैं तो ये चेक पॉइंट यही होते हैं कि चेक किया जाता है, फिर कोई दिक्कत हो जाती है तो उसको रिपेयर मैकेनिज्म में भेजा जाता है। तो ये जी टू होता है। फिर उसके बाद अब आपकी सेल जैसे ही जी टू ने कह दिया कि हाँ ठीक है, सारी चीजें ठीक है, डीएनए ठीक है, सेल एकदम प्रॉपर ग्रोथ कर चुका है, सारे जो ऑर्गेनल्स थे वो प्रॉपर डुप्लीकेट हो गए हैं, ट्यूब्यूलिन है, सेंट्रियोल है, अब वो सेल को क्या कह देगा, परमिशन दे देगा कहाँ जाने की, डिवीजन में जाने की। जब वो डिवीजन में जाने की परमिशन दे देगा तो सबसे पहले डिवीजन में न्यूक्लियर डिवीजन होगा, दैट इज कॉल्ड कैरियोकाइनेसिस, और उसके बाद होता है आपका साइटोकाइनेसिस, मतलब साइटोप्लाज्म का डिवीजन होगा। तो ये तो इंटरफेज के बारे में पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन है कि इंटरफेज में कैसे काम होना है। डिवीजन फेज को हम आगे पिक करेंगे डिटेल में। तो डिवीजन में भी जब हम कैरियोकाइनेसिस की बात करते हैं तो माइटोसिस हो सकता है, मियोसिस हो सकता है। अब आपको पता है माइटोसिस मतलब इक्वल डिवीजन है, सिमेट्रिकल डिवीजन है। वहीं पर अगर हम मियोसिस की बात करें तो ये meiosis one and meiosis second होता है। तो जो आपका मियोसिस वन होता है वो अनइक्वल डिवीजन होता है, वहां पर हाफ नंबर ऑफ क्रोमोसोम हो जाते हैं, जबकि meiosis second just like mitosis होता है। कैसे होता है इसे हम आगे पढ़ेंगे। चलिए अब सबसे पहले जो बात आपको बताई गई है फ्लो डायग्राम में, बस वो ही एज इट इज यहाँ लिख दिया गया है। मर्जी आपकी है कि आपको फ्लो डायग्राम के थ्रू पढ़ना है या ऐसे रिटर्न फॉर्म में पढ़ना है। तो प्रिपरेटरी फेज जो है वो डिवीजन के पहले की फेज होती है, जहां सेल को क्या किया जाएगा, प्रिपेयर किया जाएगा, सजाया जाएगा, जिसके इवेंट्स या स्टेजेस है G one, G two and S phase, मतलब G one phase, S and G two phase. अब सबसे पहली जो फेज होती है उसको कहा जाता है G one phase. G one phase में क्या होता है, साइज इंक्रीज हो जाती है, और ये कितने आवर्स तक चलता है, ये चलता है आपके इलेवन आवर्स तक। इसके साथ ही साथ ये आपकी मोस्ट मेटाबॉलिकली एक्टिव फेज होती है, जो हमने पढ़ लिया है। यहाँ ऑर्गेनल का डुप्लीकेशन होता है, साथ ही साथ phase of extensive transcription and translation है। एस फेज की अगर बात करेंगे तो यहाँ क्या होगा, मेजर काम है डीएनए रेप्लिकेशन होना, साथ ही साथ हिस्टोन की सिंथेसिस यहाँ होगी, इसीलिए होगी क्योंकि जो आप डीएनए को रेप्लिकेट कर रहे हो उसको कंडेंस भी तो करना है। जब आप उसको प्रॉपर क्रोमोसोम में कंडेंस कर देंगे तभी जाके उन क्रोमोसोम का सेपरेशन होगा, तो इसीलिए हिस्टोन की भी यहाँ जरूरत है, तो एस फेज में आ जाएगा। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन इनिशिएट होता है, कंप्लीट सिंथेसिस या फिर सेंट्रियोल डुप्लीकेशन एस फेज में नहीं होता, वो जी टू फेज में जाके कंप्लीट हो जाता है, लेकिन इनिशिएशन आपका एस फेज में हो जाता है। टोटल जो टाइम लगेगा वो आठ घंटे यहाँ लगेंगे।
जी टू फेज में क्या होगा, कंप्लीट डुप्लीकेशन हो जाएगा, ट्यूब्यूलिन सिंथेसिस हो जाएगी और साथ ही साथ सेल की चेकिंग भी यहाँ पर हो जाती है कि कोई डीएनए डैमेज तो नहीं है, अगर डैमेज है तो एक बार रिपेयर किया जाएगा, अगर रिपेयर नहीं हुआ तो सेल जो है वो एपोप्टोसिस में चली जाती है। और इसका अगर टाइम देखें आप तो फोर आवर्स होता है। तो बस वही चीज है जो हमने अच्छे से डिस्कस कर ली है, उसी को रिटर्न फॉर्म में यहाँ पर लिख दिया है। अब देखिए एम फेज, तो एम फेज क्या होता है कि ये डिवाइडिंग फेज है। अब ये कैसा डिवाइडिंग फेज है, एक तो यहाँ पर कैरियोकाइनेसिस भी होगा, साइटोकाइनेसिस भी होगा। ये केवल एक घंटे का फेज है, यहाँ पर किसी चीज को आपको तैयार नहीं करना है। ये बिल्कुल वैसा सा होता है कि जैसे आप किसी, आपके घर में कोई फंक्शन है तो आप उसकी प्रिपरेशन काफी टाइम से कर रहे होते हैं कि हो सकता है दस दिन से कर रहे हो, बीस दिन से, वन मंथ से आप प्रिपरेशन कर रहे हो, लेकिन एट द लास्ट टाइम वो जो फंक्शन होता है वो एक या दो दिन का होता है। तो बिल्कुल ऐसा ही है कि ये जो एम फेज है ये बिल्कुल फंक्शन के जैसे है, ये आपके घर में हो रहे फंक्शन के जैसे जो एक या दो दिन में खत्म हो जाएगा, लेकिन इसकी प्रिपरेशन आपने एक महीने से आप कर रहे होते हैं, तो इसीलिए इसका टाइम बहुत कम होता है, एक घंटे या फिर वन आवर्स का ही ये टाइम होता है। लेकिन अगर आप पूरी सेल साइकिल की बात करें तो वो पूरी सेल साइकिल आपकी कितनी होती है, ट्वेंटी फोर आवर की, क्योंकि इलेवन आवर्स हमारे जीवन के लिए दिए थे हमने, एट आवर्स हमने दिए थे एस फेज के लिए, फोर आवर्स जी टू फेज के लिए था एंड वन आवर्स जो था वो आपके एम फेज के लिए था। तो मोटा मोटी अगर हम हिसाब लगाएंगे तो ये कितना हो जाता है, ट्वेंटी फोर आवर। ये एक टोटल सेल साइकिल का टाइमिंग है, एम फेज का नहीं है, जरा ध्यान से देख लीजिएगा। उसके बाद ये सेल साइकिल का टाइमिंग काफी वेरी करता है। अगर हम मैमल की बात करें तो ये ट्वेंटी फोर आवर्स है, लेकिन वहीं पर अगर हम एम्फीबिया की बात करें तो ये एटीन से ट्वेंटी फोर हो सकता है, मतलब मिनिमम अठारह घंटे चाहिए और मैक्सिमम चौबीस घंटे में एम्फीबियन में पूरी की पूरी सेल साइकिल कंप्लीट हो जाती है। अब ये देखिए वही है, इंटरफेज है, फिर एम फेज में बात करेंगे तो प्रोफेज एक स्टेज होती है, मेटाफेज होती है, एनाफेज होती है, टीलोफेज होती है। तो ये एक आपका बेसिक डायग्राम है जिसमें आपको थोड़ा समझ में आ रहा होगा एटलीस्ट कि प्रोफेज में आप देख रहे होंगे कि क्रोमोसोम केवल पड़े हुए हैं यहाँ पर और कुछ नहीं होगा, बस जो क्रोमेटिन था जो इंटरफेज में था, अब ये फर्स्ट फेज में थोड़ा क्रोमोसोम के फॉर्म में आ गया है। दूसरे डायग्राम में आपको कुछ डेड डैश स्ट्रक्चर दिख रहे होंगे और ये ही हमारे स्पिंडल फाइबर होते हैं। तो आप देख रहे होंगे अच्छा ये थोड़ा सा मूव सा करना शुरू कर गए हैं और इनने अटैचमेंट कर लिया है क्रोमोसोम से। एनाफेज में आप देख रहे होंगे क्रोमोसोम सेपरेशन आपको दिख रहा है। टीलोफेज में आप देख रहे होंगे पूरा का पूरा क्रोमोसोम एक एक पोल पर पहुंच गया है और सेल जो है वो साइटोकाइनेसिस के लिए रेडी हो गई है। तो बस ऐसे ही अभी पूरे इवेंट्स होते हैं, बस इनको हमें थोड़ा सा डिटेल में पढ़ना है।
चलिए, तो जो हमने अभी इंटरफेस पढ़ा था उसी को जो है आपको बता रही हूँ। चलिए, तो ये आप देख लीजिए कि इंटरफेज में कैसे काम होता है। ये पहले आपका जी वन फेज आएगा, एस फेज आएगा एंड जी टू फेज आएगा, और सेल डिवीजन मतलब कि आपका एम फेज होगा, जो हम अगली स्लाइड में पढ़ेंगे। अभी हमें केवल इंटरफेज के बारे में डिटेल में जानना है। अब देखते चलिए, जीवन की बात हो रही है, ऊपर पूरा लिखा आ रहा है डिटेल में कि क्या होगा, नीचे भी आप पढ़ सकते हैं कि जीवन के क्या कैरेक्टर होंगे। तो शांति से बैठ के थोड़ा सा अच्छे से पढ़िए कंसंट्रेशन के साथ। ये muscle cells and neuron cells की बात हो रही है कि ये डिवाइड नहीं करते हैं, स्टिल देख रहे हैं इनका थोड़ा सा ग्रोथ हुआ है, तो ये डिवाइड नहीं करेंगे लेकिन ग्रोथ आपको दिख रहा होगा इनका भी। एस फेज है जिसमें डीएनए रेप्लिकेशन होने लगेगा। तो ये देखिए आपका जो क्रोमेटिड था, नंबर ऑफ क्रोमेटिड यहाँ पर इंक्रीज हो जाते हैं। फिर आपका जी टू फेज है, और डिवीजन फेज में अभी बस इतना है कि कैरियोकाइनेसिस एंड साइटोकाइनेसिस होगी, जिसमें nuclear division and cytoplasm division होगा, और कुछ इस तरीके से सेल आपकी डिवाइड हो जाती है।